Hello friends, welcome to Jeevan classes. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं UP POLICE CONSTABLE 17 फरवरी को फ़र्स्ट शिफ्ट का जो पेपर हुआ था उसकी टोटल answer key यहाँ पर देखने वाले हैं। आप अपने पेपर को यहाँ पर मैच कर सकते हैं। टोटल 100% सही आंसर होंगे। क्वेश्चन नंबर एक से क्वेश्चन नंबर 150 तक हम यहाँ पर एक एक क्वेश्चन को देखने वाले हैं। सारे सब्जेक्ट के क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका आया था, आप एक जाँच अधिकारी हैं, एक वीआईपी की हत्या के मामले में मुख्य आरोपी साक्ष्यों में हेरफेर करने और दोष मुक्ति सुनिश्चित करने हेतु न्यायाधीशों को प्रभावित करने के लिए भारी रिश्वत की पेशकश कर रहा है, तो आपको वहाँ पर क्या करना चाहिए? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है, एवरेस्ट रहना चाहिए और अदालत में तथ्यों को पारदर्शिता से पेश करना चाहिए। तो आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आपका था, आप एक पुलिस कांस्टेबल के रूप में तैनात हैं और एटीएम कार्ड क्लोनिंग के और मामले को रोकने के लिए आपको क्या करना चाहिए? तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जो कि है संदिग्ध सहयोगियों की पहचान करने के लिए सभी एटीएम में एक एक पर्यवेक्षक रखने चाहिए। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाता है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। तो क्वेश्चन नंबर तीन आपके पास था कि आप एक विशेष सेल में कांस्टेबल हैं जो कि साइबर अपराध और ऑनलाइन धोखाधड़ी से निपटता है। आपको साइबर सुरक्षा और डिजिटल फॉरेंसिक के विभिन्न पहलुओं में प्रशिक्षित किया गया है। हालाँकि कर्मचारियों की कमी के कारण आपको एक गश्त ड्यूटी सौंपी जाती है, जहां आपको सड़कों पर गश्त करनी होती है और आपातकालीन कालों का जवाब जो भी है उसको देना होता है। आपको लगता है कि यह एक उबाऊ और नीरस कार्य है जो आपकी विशेषज्ञ जो विशेषज्ञता के अनुरूप है और जो कि आपको ये बताता है कि आपकी जो विशेषता है, आपकी जो विशेषज्ञता है उसके अनुरूप नहीं है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है? तो देखिएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन सही था क्वेश्चन नंबर थर्ड का ए, कि जो आपकी गश्त है वो आपको उत्साहपूर्वक करनी चाहिए और अन्य गश्ती अधिकारियों के अनुभवों से आपको सीख लेनी चाहिए। तो ये आपका ऑप्शन नंबर ए सही था। क्वेश्चन नंबर आपका फोर था, राष्ट्रव्यापी आतंकी अभियान के चरम चरण में आपको पता चलता है कि आपके एकमात्र अभिभावक दुर्बलता स्ट्रोक से पीड़ित हुए हैं, तो आपको वहाँ पर क्या करना है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आपका आंसर चला जाएगा ऑप्शन ए के साथ, अभिभावक को संभालने की भाई बहनों से अपेक्षा करते हुए एक ही तरफ ध्यान केंद्रित करना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन था।
क्वेश्चन नंबर फाइव था, पीड़ित से बलात्कार के फॉरेंसिक साक्ष्य की जांच करते समय आपको क्या करना है? तो पाँच क्वेश्चन का आपका आंसर है option number D. Option number D है कि छह नाम का उपयोग करके एफआईआर के साथ दस्तावेजीकरण पूर्ण करना चाहिए। तो पांचवे का आपका ऑप्शन था डी, डी आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आप देख रहे हैं, एक पुलिस अधिकारी के रूप में ट्रांसजेंडर नागरिक कानून प्रवर्तन अंत्यक्रिया के दौरान उत्पीड़न और गरिमा के उल्लंघन का सामना करने की रिपोर्ट करते हैं, तो आपको वहाँ पर क्या करना है? क्वेश्चन नंबर छः में आप देख रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, अपराधियों के खिलाफ सख्त अनुशासनात्मक कार्रवाई लागू करनी चाहिए। ये आपका option number C question number six का सही आंसर था। क्वेश्चन नंबर सेवन में एक पुलिस अधिकारी के रूप में आप देखते हैं कि कुछ धार्मिक अल्पसंख्यकों को पड़ोस में प्रवेश से वंचित किया जा रहा है, तो आपको वहाँ पर क्या करना है? तो सातवें क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी आप देख रहे हैं कि कानूनों का उल्लंघन करने वाली हाउसिंग सोसाइटियों को अवरुद्ध करके उन पर मुकदमा चलाना चाहिए, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question आपका था एट, एक पुलिस अधिकारी के रूप में आपको एक जिले के एक पुलिस स्टेशन में नियुक्त किया जाता है, तो निम्नलिखित में से कौन सा उस अधिकारी का नाम है जो पुलिस स्टेशन का प्रभारी है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा स्टेशन हाउस अधिकारी। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर है स्टेशन हाउस अधिकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पुलिस अधिकारी के रूप में कानून लागू करने में आपके निर्णय लेने में क्या मार्गदर्शन करेगा? तो नाइन क्वेश्चन का आपका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, व्यक्तिगत परिस्थितियों की परवाह किए बिना कानून का अक्षरशः कड़ाई से पालन करना, ये आपका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर उपयुक्त विकल्प खोजें, जैसे माँ, बच्चा, बादल, तो यहाँ पर क्या वर्ड आएगा? तो यहाँ ऑप्शन हो जाएगा आपका बारिश, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन ग्यारह, एक पुलिस अधिकारी के रूप में कुछ धार्मिक रीति रिवाज पूजा स्थलों में महिलाओं के प्रवेश पर सर्वोच्च न्यायालय के निर्देशों का उल्लंघन करते हैं, तो आपको वहाँ पर क्या करना है? देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह जो है इसका आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, जो कि यदि आवश्यक हो तो विरोधी समूहों को हटाकर निर्देश लागू करने चाहिए, ये आपको वहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो श्रृंखला को पूरा करेगा, तो यहाँ पर आपका आंसर है क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर आपका ए है।
एक आठ जीरो छः सात, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक निश्चित कूट भाषा में M A D R A S को O W N H E Q लिखा जाता है, तो उसी कूट में S U N D A Y को कैसे लिखा जाएगा? तो यहाँ पर आपका आंसर है answer option number B U W Z R Y W, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, उत्तर प्रदेश में सात किलोमीटर चल, श्याम उत्तर में चार किलोमीटर सात किलोमीटर चलता है, फिर वह अपनी दाईं ओर मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता है, वह फिर से अपनी दाईं ओर मुड़ता है और सात किलोमीटर आगे बढ़ता है। अब वह अपने प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है? तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वो पूर्व दिशा में होगा। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में कुछ शब्द दिए गए हैं, उनमें विषम को छोड़कर कुछ सामान्य विशेषताएं हैं, आपको इनमें से विषम को ढूंढना है। तो यहाँ पर आपका विषम हो जाएगा तोड़फोड़, तो पंद्रहवें का आंसर आपका तोड़फोड़ यानी कि ए ऑप्शन था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह, यदि शब्द S P I R I T U A L में दूसरे और पांचवें अक्षर का स्थान आपस में बदल दिया जाए तो इसी प्रकार चौथे और छठे अक्षर का स्थान क्रमशः सातवें और नौवें अक्षर से बदल दिया जाए तो नए शब्द में अक्षरों की कितनी जोड़ियों के बीच उतने ही अक्षर हैं, या तो आगे या फिर पीछे, जितने की अंग्रेजी वर्णमाला श्रृंखला में होते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी सही होगा। क्वेश्चन सिक्सटीन का ऑप्शन नंबर सी पाँच अक्षर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक घड़ी दोपहर के समय शुरू की जाती है और चार बजकर दस मिनट पर घंटे की सुई घूम जा घूम चुकी है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 125 डिग्री घंटे की सुई जो है वो घूम चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, सुरेश की बहन राम की पत्नी है, राम रानी का भाई है और राम के पिता मधुर है, शीतल राम की दादी है, रेशमा शीतल की बहू है, रोहित रानी के भाई का बेटा है और रोहित सुरेश से किस प्रकार संबंधित है ये आपको बताना था। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर हो जाएगा आपका ए, यानी कि वो उसका भांजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से कौन सा आरेख भारत गुजरात सूरत के बीच संबंध को सबसे अच्छी तरह दर्शाता है? तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, तो यहाँ ये ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपको हल करना है कि 120 और डिवाइड बाय थ्री प्लस आठ गुना तीन माइनस चालीस, तो आपका यहाँ पर आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपको बोर्ड मास से इसको सॉल्व करना था। क्वेश्चन नंबर 20, तो आंसर हो जाएगा आपका माइनस चौबीस। क्या आंसर है? माइनस चौबीस आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित आकृति का अध्ययन करें और नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। तो यहाँ पर आपको ये बताना था कि जैसे आपका ये वर्ग है तो वर्ग में प्रशिक्षित नर्सें और सर्किल में विवाहित जनसंख्या, और यहाँ पर जो ट्रायंगल है उसमें अस्पताल में नर्सें, तो यहाँ पर है। तो संख्या सात से क्या दर्शाया जाता है? संख्या सात से आपका यहाँ पर हो जाएगा कि अस्पताल में विवाहित नर्सें कितनी हैं, संख्या सात आपको ये दर्शाती है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बाईस, एक घनाभ है जिसका जो आयाम है वो चार गुना तीन गुना तीन सेंटीमीटर है और आयाम जो है चार गुना तीन के विपरीत फलक पीले रंग से रंगे गए हैं। अन्य आयाम चार गुना तीन के विपरीत फलक लाल रंग से रंगे गए हैं और आयाम तीन गुना तीन के विपरीत फलक हरे रंग से रंगे गए हैं। अब घनाभ को एक सेंटीमीटर भुजा वाले छोटे घनों में काट लिया जाता है, तो ऐसे कितने घन हैं जिनके तीन फलक रंगीन हैं? तो आपका आंसर जो है वो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऐसे जो है आठ हैं, आठ नंबर डी ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर तेईस, निम्नलिखित प्रश्न में एक शब्द दिया गया है, उसके बाद चार अन्य शब्द दिए गए हैं जिसमें से एक दिए गए शब्द के अक्षरों का उपयोग करके बनाया जा सकता है, तो वह शब्द आपको ढूंढना है। तो यहाँ पर आपको शब्द दिया गया है मेजरमेंट। कौन सा शब्द है? शब्द है आपके पास मेजरमेंट। तो मेजरमेंट में आप देख रहे हैं कि जो आपका यहाँ पर शब्द होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जो रिटर्न्स है, रिटर्न्स आपका शब्द यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पर देखिए, एक पंक्ति में मिहिर बाएँ से सत्रहवें और दाएँ से उन्नीसवें स्थान पर है, उसी पंक्ति में उम्मीदवारों की कुल संख्या कितनी होगी ये आपको यहाँ पर बताना है। इसका आंसर था आपका ऑप्शन नंबर सी, तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि पैंतीस आपका सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर पच्चीस। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस में कहा है, एक वैज्ञानिक है और एक सुरक्षित प्रयोगशाला के एक्सेस कोड को याद करने का प्रयास कर रहा है, उसे निम्नलिखित विवरण याद है। कौन-कौन से? कोड अंक पाँच से शुरू होता है, कोड नौ आठ सात पर समाप्त होता है, दूसरा अंक पहले और तीन का योग है और तीसरा अंक दूसरे अंक का आधा है। तो अब इन स्थितियों पर विचार करते हुए वैज्ञानिक ने प्रयोगशाला के लिए चार संभावित एक्सेस कोड निष्कर्षित किए, तो उपयुक्त का पता लगाएँ कि वह कोड कौन सा है। तो आपको यहाँ पर ऑप्शन नंबर देखिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस का ऑप्शन आपका नंबर हो जाएगा बी, यानी कि पाँच आठ चार नौ आठ सात, ये आपका ऑप्शन नंबर सही था। अट्ठावन उनचास सतासी, यही आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में दिया गया था कि नीचे प्रश्न में दो कथन और उसके एक और दो और तीन क्रमांकित तीन निष्कर्ष दिए गए हैं, तो आपको कथनों में दी गई सभी बातों का सत, को सत्य मानना है और फिर तीनों निष्कर्षों पर एक साथ विचार करना है। तो देखिए यहाँ पर निष्कर्ष थे हमारे पास तीन, पानी का कोई आकार नहीं होता, उसका आयतन होता है। ज्ञान पानी की तरह है जो एक तरफ से दूसरी तरफ बहता रहता है। तो यहाँ पर कथन दो थे और निष्कर्ष में तीन। ज्ञान अंतःशास्त्रीय है। दूसरा निष्कर्ष था ज्ञान एक विशिष्ट दायरे में सीमित होता है। तीसरा निष्कर्ष ज्ञान प्रत्यक्ष रूप में मानसिक गतिविधि के मूल को प्रभावित करता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जिसमें एक और तीन दोनों अनुसरण करते हैं, यानी कि एक और तीन दोनों ही इसमें सही हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही था क्वेश्चन नंबर 26 का। क्वेश्चन नंबर 27 में आप देख रहे हैं कि पता लगाना है कि आकृति जो एक्स है, यानी कि कौन सी आकृति, यहाँ पर आकृति एक्स में दिए गए टुकड़ों से एक, दो, तीन, चार में से कौन सी आकृति बनाई जा सकती है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी जो आपकी दो दूसरी आकृति है तो वो आपका आंसर है। तो सत्ताईसवें का आंसर आपका ऑप्शन बी था, यानी कि दो। 28 क्वेश्चन में आप देख रहे हैं चार विकल्पों में पता लगाना है कि पारदर्शी शीट को बिंदुदार रेखा पर मोड़ने पर पैटर्न कैसा दिखता है। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और चार ऑप्शन में आपको देखना है कि कौन सा सही है। तो क्वेश्चन नंबर 28 का आपका ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी था, आंसर था आपका थ्री, यानी कि ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर उनतीस, ए बी की बहन है और सी बी की माँ है, डी सी का पिता और सी डी की माँ है, तो ए डी से कैसे संबंधित है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वो उसकी पोती है। क्वेश्चन नंबर तीस में आप देख रहे हैं कि वह विकल्प आपको चुनना है जो कि संयोजन की दर्पण छवि को काफ़ी मिलता जुलता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो ये आपको नंबर दिया गया है इसकी दर्पण छवि यानी कि इसकी मिरर संख्या कौन सी है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन नंबर जो सी है उसमें जो क्यू है वो सीधा दिखाया गया है, जबकि उसमें हमें उल्टा देखना था। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर तीस का। क्वेश्चन नंबर इकतीस में आप देख सकते हैं कि वह वह आकृति चुने जो अन्य से भिन्न है। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आंसर है आपका सी, यानी कि जो तीसरी आकृति है वो जो है अन्य से भिन्न है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में एक टोकरी में सेबों की संख्या हर मिनट दोगुनी हो जाती है। यदि टोकरी एक घंटे में सेबों से भर जाती है तो टोकरी कब आधी भरी थी? तो याद रखिएगा उनसठ मिनट इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है उनसठ मिनट। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ये तैंतीस है, इसको जब आप हल करोगे तो इसमें आपका आंसर आएगा दो सही एक बटे बीस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर था इसमें।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में आप देख रहे हैं कि कौन सा विकल्प नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक क्रम होता है, यानी कि पहला है थकान, दूसरा रात, तीसरा दिन, चौथा नींद है और पांचवा है काम। तो यहाँ पर जब आप ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही होगा, यानी कि पैंतीस एक सौ चौबीस, तीन पाँच एक दो चार, ये ऑप्शन आपका सही था, ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सी भारत के पूर्वी तट पर स्थित खारे पानी की सबसे बड़ी लेगून झील है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, चिल्का झील। कौन सी झील है? चिल्का झील। श्वेत प्रकाश कितने रंगों से मिलकर बना होता है ये आपको सभी को पता होगा, ये सात रंगों से मिलकर बना होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही था। ग्रेट बैरियर रीफ निम्नलिखित में से किस देश के तट पर स्थित है? तो आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये ऑस्ट्रेलिया देश के तट पर स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्नलिखित में से कौन 1946 में भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष थे? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा doctor Rajendra Prasad, option number A आपका बिल्कुल सही आंसर था। प्रयाग प्रशस्ति की रचना निम्नलिखित में से किसके द्वारा संस्कृत में की गई थी? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उनतालीस का आपका आंसर है option number D Harisena, Harisena के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर था। क्वेश्चन नंबर चालीस में अंगूर की खेती, उपज और कटाई को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो आपको याद होगा, आपने पढ़ा है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, यानी कि अंगूर की खेती, उपज, कटाई को तो किस नाम से जाना जाता है? Option number C viticulture. क्या नाम है? Viticulture. Question number forty one, Bailadila की पहाड़ियाँ बैल के कुबड़ की तरह दिखती हैं। पहाड़ियों की यह श्रृंखला भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो यह है छत्तीसगढ़ में। डी ऑप्शन आपका सही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, निम्नलिखित में से किसके द्वारा निर्मित समुद्र के एक संकीर्ण चैनल द्वारा श्रीलंका भारत से अलग होता है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पाक जल डमरू मध्य और मन्नार की खाड़ी। ये आपका ऑप्शन बी सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, सोनपुर पशु मेला हर साल भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में आयोजित होने वाला एक सांस्कृतिक कार्यक्रम है? तो यहाँ पर है बिहार। डी ऑप्शन आपका सही था, बिहार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पुस्तक दिवस प्रत्येक वर्ष निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो 23 अप्रैल, 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य के हिस्सों में 400 साल पहले नहर सिंचाई की एक स्थानीय प्रणाली विकसित हुई थी जिसे कुल्ह कहा जाता था? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा option number C Himachal Pradesh. Himachal Pradesh आपका सही आंसर होगा option number C. Question number 46 में भारत, भारत में जनगणना संगठन के लिए सर्वोच्च पद कौन सा है? तो यहाँ पर 46 क्वेश्चन का आंसर है आपका मजिस महारजिस्ट्रार और गणना, यानी कि महारजिस्ट्रार और जनगणना आयुक्त भारत, ये आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, कुमार संभवम निम्नलिखित में से किस लेखक की साहित्यिक कृति है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 47 का आंसर है आपका महाकवि कालिदास। महाकवि कालिदास आपका सही आंसर हो जाएगा। Next question number 48, national aluminium company limited यानी कि एन ए एल सी ओ का पंजीकृत कार्यालय निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? तो क्वेश्चन नंबर 48 का ऑप्शन है आपका सी, भुवनेश्वर, ओडिशा में। नेक्स्ट, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? तो क्वेश्चन नंबर 49 ये है जेनेवा स्विट्जरलैंड, जेनेवा स्विट्जरलैंड में। तो ये आपका आंसर बी सही हो जाएगा, option number B Geneva Switzerland. Next है क्वेश्चन नंबर 50, किस देश की शहरी क्षेत्रों में रहने वाली अनुपातिक जनसंख्या में वृद्धि को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी शहरीकरण कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा, शहरीकरण। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 51, उत्तर प्रदेश में स्थित भदोही निम्नलिखित में से किस कला के लिए प्रसिद्ध है? तो क्वेश्चन नंबर 51 का आंसर हो जाएगा जो भदोही है वो किस कला के लिए प्रसिद्ध है? तो कालीन बुनाई, कालीन बुनाई के लिए भदोही प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर था। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का राज्य वृक्ष है? तो ये राज्य वृक्ष होगा आपका अशोक, ये आपको सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरहा ताल प्रसिद्ध अभ्यारण्य है जिसमें साइबेरिया और अन्य ठंडे क्षेत्रों से कई प्रवासी पक्षी भी आते हैं। तो उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में वो स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर 53 का आंसर हो जाएगा बलिया जिले में। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54, निम्नलिखित में से कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पेशेवर नेटवर्किंग और नौकरी तलाशने के लिए सबसे उपयुक्त है? तो लिंक्ड इन, लिंक्ड इन जो ऑप्शन नंबर ए है ये आपका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55 की मथुरा निम्नलिखित में से किसकी जन्मस्थली है जिसे ब्रजभूमि के नाम से भी जाना जाता है? तो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी भगवान श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण की जन्मभूमि जिसको ब्रजभूमि भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर का मकबरा निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? अकबर का मकबरा स्थित है आप देखिएगा सिकंदरा में। कहाँ पर? सिकंदरा में। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का कौन सा प्रसिद्ध लोक नृत्य धान और मक्के की खेती के दौरान किया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर 57 का ऑप्शन है आपका सी, हुरका बोल। हुरका बोल यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी में सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना पंडित मदन मोहन मालवीय के निम्नलिखित में से किसके सहयोग से की थी? तो यहाँ पर आप आंसर लिखेंगे ऑप्शन नंबर ए को, doctor base Annie Besant, doctor Annie Besant, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका क्वेश्चन नंबर 58 का बिल्कुल सही आंसर था। Next question, question number 59, UPSSF का पूरा नाम बताएं। तो यूपीएसएसएफ का पूरा नाम है Uttar Pradesh special security force. Uttar Pradesh special security force, option number D आपका बिल्कुल सही आंसर था। निवेश मित्र मोबाइल एप्लीकेशन भारत में, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य की एक पहल है? तो क्वेश्चन नंबर 60 का आंसर है आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की ही निवेश मित्र मोबाइल एप्लीकेशन जो है वो भारत के उत्तर प्रदेश राज्य की एक पहल है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61, विमुद्रीकरण को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो एस दूसरा नाम जो है विमुद्रीकरण का वो होगा आपका नोटबंदी। क्या होगा? नोटबंदी। क्वेश्चन नंबर 61 का आंसर होगा option number A. Next question है, उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 के अनुसार एक अवधि या एक पट्टे, वचनबद्ध या फिर अनुदान के तहत धारित भूमि खंड को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि होल्डिंग या फिर धृति जिसे बोलते हैं, होल्डिंग या फिर धृति। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63, ईमेल में भरोसेमंद स्रोत बनकर दुर्भावनापूर्ण कारणों के लिए संवेदनशील जानकारी जैसे यूज़र नेम, पासवर्ड और क्रेडिट कार्ड विवरण यदि प्राप्त करने का प्रयास क्या कहलाता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 63 का ऑप्शन हो जाएगा आपका डी, यानी कि वो कहलाता है फिशिंग। तो ये ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट है, टका निम्नलिखित में से किस देश की मुद्रा है? तो टका जो है वो है बांग्लादेश की मुद्रा, तो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य जीएसटी के लिए सही नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य जीएसटी के लिए सही नहीं है? 65 का ऑप्शन हो जाएगा option number B, GST input tax credit या फिर मूल्य के घटाव के लाभ के साथ एक ही दर पर वस्तुओं और सेवाओं दोनों पर एक व्यापक उगाही और वसूली है। तो ये जो है जीएसटी के लिए सही नहीं है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66। इसमें मालूम किया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह कच्छ गुजरात में स्थित है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कांडला बंदरगाह या फिर दीनदयाल बंदरगाह जिसे बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में श्री अमित शाह ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर national cooperative dairy federation of India NCDFI के मुख्यालय की आधारशिला रखी? तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा आपका Gandhinagar. Option number D Gandhinagar आपका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार सहकारी और दुग्ध उत्पादन कंपनियों को आगे बढ़ने और प्रतिस्पर्धी भावना पैदा करने के लिए प्रेरित करते करने हेतु दिया जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा आपका राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार। राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 69, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में भारत और निम्नलिखित में से किस देश के बीच प्रवासन और गतिशीलता समझौते को मंजूरी दी है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी इटली को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 70, हाल ही में भारतीय नौसेना का fast attack craft INS Kabra निम्नलिखित में से किस स्थान पर पहुंचा है? तो क्वेश्चन नंबर 70 का आंसर है Colombo Sri Lanka. Option number A आपका सही होगा, कोलंबो श्रीलंका। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन खुदाई खिदमतगार का संस्थापक है? खुदाई खिदमतगार का संस्थापक आप देखिएगा 71 क्वेश्चन का आंसर है आपका खान अब्दुल गफ्फार खान। खान अब्दुल गफ्फार खान आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से कितने हाल ही में कोच्चि लक्षद्वीप द्वीप समूह सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर कनेक्शन का उद्घाटन किया है? तो क्वेश्चन नंबर 72 का आंसर है आपका प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी। तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द तत्सम है? तो ऑप्शन हो जाएगा आपका बी यानी कि नव्वे और स्वर्णकार, ये दोनों ही अक्षर आपके जो है तत्सम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नलीन और राजीव शब्द निम्नलिखित में से किस शब्द के पर्यायवाची हैं? तो क्वेश्चन नंबर 74 का ऑप्शन है आपका डी यानी कमल। कमल के पर्यायवाची राजीव और नलीन दोनों होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75, पूर्व और उत्तर के बीच की दिशा इस वाक्यांश के लिए एक शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? कौन सा वाक्य है? पूर्व और उत्तर के बीच की दिशा, यानी कि इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ईशान। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए ईशान।
किस विकल्प में शुद्ध श्रुतिसम भिन्नार्थक का सही अर्थ भेद है? तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि शशधर और शशिधर, चांद और शिव। तो ये आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में शुद्ध वाक्य है? तो शुद्ध वाक्य का विकल्प है आपका एक, यानी कि वह ऑफिसर ऑफिस में बैठा, वह ऑफिस में बैठा मेरी प्रतीक्षा कर रहा है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है, बाकी सभी आंसर आपके गलत हो जाएंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। तो यहाँ पर पराधीनता ये गलत हो जाएगा, मुद्रिका गलत है, अजवायन ये गलत हो जाएगा, लेकिन बिहार जो है ये पुल्लिंग शब्द है, तो बिहार आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग एक वचन में होता है? तो क्वेश्चन नंबर 75 ये कहता है कि किस शब्द का प्रयोग एक वचन में होता है, तो ऑप्शन है सोना। सोना जो है वो एक वचन में आता है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हे ईश्वर दया करो रेखांकित शब्द में कौन सा कारक है? तो यहाँ पर हे ईश्वर पर रेखा खींची गई है, तो यहाँ पर इसमें कौन सा कारक है, तो ये आपको बताना है। तो संबोधन कारक, संबोधन कारक है इसमें ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही आंसर था। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो तद्भव शब्द आपको देखना है, तद्भव शब्द जो है वो आपका आंसर हो जाएगा काज। काज जो है वो आपका तद्भव शब्द है, तो ये आपका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82, अभिभाषण शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो इसमें आपको उपसर्ग बताना है। तो अभिभाषण शब्द में आपका उपसर्ग हो जाएगा, उपसर्ग हो जाएगा अभि। क्या हो जाएगा? उपसर्ग अभि हो जाएगा, तो ये आपका आंसर है। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट में रक्त रंजित शब्द में कौन सा समास है? तो रक्त रंजित शब्द में आपका हो जाएगा तत्पुरुष समास। कौन सा हो जाएगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट है, क्यों जब, क्यों कब कौन से सर्वनाम के उदाहरण, यानी कि क्यों जो है वो कब कौन से सर्वनाम के उदाहरण है, क्यों कब ये दोनों वर्ड है, तो ये आपको देखना है कि ये कौन से सर्वनाम के उदाहरण है। तो आपका जो है 84 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रश्नवाचक सर्वनाम, यानी कि क्यों और कब दोनों ही प्रश्नवाचक वाक्यों में आते हैं, तो ये है आपके प्रश्नवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट है, मदिरालय शब्द के संधि विच्छेद का चयन कीजिए। तो मदिरालय का संधि विच्छेद हो जाएगा आपका मदिरा प्लस आलय, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट है, अवतरण चिन्ह को और किस नाम से जाना जाता है? तो अवतरण चिन्ह को हम देखते हैं उद्धरण चिन्ह। अवतरण चिन्ह या फिर उद्धरण चिन्ह दोनों सेम ही होते हैं, तो उत्तर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, सतसई शब्द में किस प्रकार के संख्याबोधक विशेषण का प्रयोग है? तो यहाँ पर सतसई शब्द में देखना है तो आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गणनावाचक विशेषण, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है, गणनावाचक विशेषण। नेक्स्ट है, राधा ने पायल से चिट्ठी लिखवाई, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो राधा ने पायल से चिट्ठी लिखवाई यानी कि खुद से वो कुछ काम नहीं कर रही है, तो इसमें हो जाएगा आपका प्रेरणार्थक क्रिया। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर ए प्रेरणार्थक क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिल्लाहट में कौन सा प्रत्यय है? तो चिल्लाहट में आपका प्रत्यय हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आहट, यानी कि जो बाद में लगता है वो आपका प्रत्यय होता है, तो आहट इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम अभी सोएगा। राम अभी सोएगा इस वाक्य में कौन सा वाच्य होगा? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कृतवाच्य। ये कर्तवाच्य जो है ये आपका आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, तिल का ताड़ बनाना मुहावरे का अर्थ बताइए। तो साधारण बात को बढ़ा चढ़ाकर कहना, यही इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तिल का ताड़ बनाना यानी कि साधारण बात को बढ़ा चढ़ाकर कह देना। नेक्स्ट है, परोक्ष का विलोम शब्द लिखिए। तो परोप का विलोम शब्द आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि परोप का क्या होगा, परोक्ष का प्रत्यक्ष हो जाता है, तो यहाँ पर इन दोनों को विलोम शब्द में रखा जाता है। नेक्स्ट है, चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए लोकोक्ति का अर्थ क्या है? तो यहाँ पर आपका 93 क्वेश्चन जो है इसमें है चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए, इसका लोकोक्ति अर्थ है आप देखिएगा अत्यधिक कंजूस होना। अत्यधिक कंजूस होना यानी कि ऑप्शन नंबर बी के साथ आप जाएंगे। नेक्स्ट है, क्रोध किस रस का स्थायी भाव है? तो क्रोध जो है वो है आपका रौद्र रस का स्थायी भाव। रौद्र रस का स्थायी भाव आपका जो है वो क्रोध है। नेक्स्ट है, सोरठा के द्वितीय और चतुर्थ चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो ये आप अच्छे से जानते होंगे कि तेरह मात्राएं जो है सोरठे के द्वितीय और चतुर्थ चरण में होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अलंकार में समान धर्म का होना अनिवार्य है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उपमा अलंकार में आपका ये ऑप्शन बी सही होगा। निम्नलिखित में से भाग शब्द का अनेकार्थी शब्द किस विकल्प में नहीं है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन है बी, यानी कि ब्याज शब्द में इसका अनेकार्थी शब्द नहीं है। नेक्स्ट है, वह बाजार जा चुका है, इस वाक्य का काल पहचानिए। तो वह बाजार जा चुका है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा आसन्न भूतकाल या फिर पूर्ण वर्तमान काल, ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आप आंसर को मैच कर लीजिएगा। नेक्स्ट है, ये पैराग्राफ आपको दिया गया था, तो पैराग्राफ में आप देखिएगा कि क्वेश्चन नंबर निन्यानवे जो है, भारतीय लेखकों की किस्मत खराब है क्योंकि इसमें आपको पैराग्राफ में बताया गया है कि ऑप्शन नंबर सी, ये अपनी बात भारतीय शिक्षित पाठकों तक पहुँचा नहीं पाते। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड देखिएगा, उपरोक्त शीर्षक दीजिए, उपयुक्त जो है शीर्षक आपको देना है। तो क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का आंसर है आपका भारतीय शिक्षितों को अंग्रेजी मोह, भारतीय शिक्षितों का अंग्रेजी मोह। तो ऑप्शन नंबर सी आपका हंड्रेड क्वेश्चन का हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 101 में आपको दिया गया है कि भारत का सुशिक्षित समाज कौन सा साहित्य पढ़कर संतुष्ट हो जाता है। तो भारत का सुशिक्षित समाज जो है अंग्रेजी साहित्य पढ़कर संतुष्ट हो जाता है। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 102, भारतीय भाषाओं के साहित्य के प्रति समाज के किस वर्ग में अरुचि की भावना है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सुशिक्षित समाज। सुशिक्षित समाज जो है आपका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिएगा कि भारतीय भाषाओं के लेखक अमेरिकी, यूरोपीय तथा चीन, बर्मा, जापान के लेखकों से भी हीन है, क्योंकि इसका आपको कारण यहाँ पर बताना है। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर 103 का आंसर है उनके साहित्य को भारत के सुशिक्षित लोगों तक नहीं पहुंचाना या फिर सुशिक्षित लोग जो हैं वो नहीं पढ़ते हैं। तो ये आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मीराबाई किसकी शिष्या थी? तो मीराबाई शिष्या थी संत रैदास की। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर था। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा पश्चिमी हिंदी से संबंध रखती है? तो कौन सी भाषा पश्चिमी हिंदी से संबंध रखती है? तो आपको यहाँ पर याद रखना है बांगरू भाषा। कौन सी? बांगरू भाषा आपकी पश्चिमी हिंदी से संबंध रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से नहीं कौन से प्रकार का रीतिवाचक क्रिया विशेषण है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन है निषेधवाचक। निषेधवाचक यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, निषेधवाचक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 107, निम्नलिखित में से समुद्र शब्द का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो समुद्र शब्द का पर्यायवाची शब्द होता है, आप याद रखिए, रत्नाकर। कौन सा होता है? रत्नाकर। तो यहाँ पर आप यहाँ से क्वेश्चन को मैच कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108, मेघ और मेघ दोनों वर्ड है, मेघ मेध, श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द का सही अर्थभेद निम्न में से कौन सा है? तो आपका हो जाएगा, देखिए मेघ, पहले वाले मेघ का अर्थ है बादल, दूसरे वाले मेघ का अर्थ है यज्ञ, तो बादल और यज्ञ ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो नाइन, एक सौ नौ, इसमें है स्त्री जो अभिनय करती हो तो उसको क्या कहते हैं? देखिए उसको अभिनेत्री कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 110, मानसरोवर किसकी रचनाओं का संकलन है? तो मानसरोवर रचना है प्रेमचंद्र की। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही था, option number D Premchandra. Next है क्वेश्चन नंबर 111, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने पर आपका आंसर आएगा ऑप्शन बी, यानी कि ये बारह, बारह आपका आंसर आएगा, तो यही आपका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित समीकरण में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, यानी कि यहाँ पर जो है वो संख्या क्या आएगी ये आपसे पूछी है। तो आप याद रखिएगा यहाँ पर जब इसको आप सॉल्व करोगे तो सॉल्व करने पर आपको संख्या मिलेगी तीन पाँच सात आठ पॉइंट वन वन सिक्स। ये आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ये आपको यहाँ पर लिखना है। नेक्स्ट है दो संख्याएँ तेरह अनुपात नौ के अनुपात में है, यदि उनका एच सी एफ तेरह है तो बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर यानी कि वन सिक्स नाइन आपका आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये ये क्वेश्चन जब आप सॉल्व करोगे कि रोहन और सोहन का वेतन जो है दो अनुपात तीन के अनुपात में है, यदि प्रत्येक के वेतन में दो हज़ार रुपये की वृद्धि हो तो नया अनुपात चालीस अनुपात सत्तावन हो जाता है। तो सोहन का वर्तमान वेतन क्या है? तो यहाँ पर आप ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन नंबर बी जो है, सॉरी ऑप्शन नंबर जो आपका डी है वो आपका सही है, सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी ये आपका आंसर था। नेक्स्ट है एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह क्वेश्चन में दिया गया है कि किसी स्कूल में बीस परसेंट छात्र दस वर्ष से कम वर्ष की आयु के हैं और दस वर्ष से अधिक आयु के छात्रों की संख्या दस वर्ष की आयु के छात्रों की संख्या जो कि अड़तालीस है उसका दो बटे तीन है। तो स्कूल में छात्रों की कुल संख्या कितनी है? तो यहाँ पर जब आप इसको सॉल्व करोगे तो सॉल्व करने पर आपका आंसर आएगा हंड्रेड। कितना आएगा? हंड्रेड। तो संख्या कितनी है? संख्या है हंड्रेड। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 116, एक संख्या को उन्नीस, एक सौ उन्नीस से विभाजित करने पर 19 शेष बचता है, यदि इसे 17 से विभाजित किया जाए तो क्या शेष बचेगा? तो आपका ऑप्शन हो जाएगा दो, दो शेष बचेगा। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन था इसमें, एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज तीन वर्ष बाद 4460 और छः वर्ष बाद 6690 हो जाती है, तो अनुमानित धनराशि ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा question number six one seventy, one seventeen का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, दो दो लाख सत्तानवे हज़ार तीन सौ तैंतीस, यहाँ पर ये आंसर है, ये point two nine seven three point three three, ये आपका आंसर है कि दो हज़ार नौ सौ तिहत्तर पॉइंट तीन तीन, दो हज़ार नौ सौ तिहत्तर पॉइंट तीन तीन, ये डी आपका आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है एक सौ अट्ठारहवां क्वेश्चन देखिए, तीन साझेदार पी क्यू और आर एक व्यवसाय शुरू करते हैं। पी की पूंजी का दो गुना क्यू की पूंजी के तीन गुना के बराबर है और क्यू की पूंजी आर की पूंजी के चार गुना बराबर है और वर्ष के अंत में सत्ताईस हज़ार पाँच सौ के कुल लाभ में से आर का हिस्सा है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे आपके पास आएगा आंसर पच्चीस सौ, पच्चीस सौ इसका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही था। नेक्स्ट है 119, छह संख्याओं का औसत 3.75 है, उनमें से दो का औसत 3.2 है जबकि अन्य दो का औसत 3.55 है, शेष दो संख्याओं का औसत क्या है? तो यहाँ पर जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास आएगा 4.5, यानी कि साढ़े चार इसका आंसर आएगा 4.5। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वस्तु एक निश्चित कीमत पर बेची जाती है और उस कीमत के दो बटे तीन पर बेचने पर व्यक्ति को 10% की हानि होती है, तो मूल कीमत पर लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने पर आंसर इसका आएगा 35%। 35% इसका सही आंसर था option number C. Next question है, अनुक्रम 26 20 14 8 डैश का 21वां पद क्या होगा? 21वां पद आपको बताना है, तो इसको आप जब सॉल्व करोगे आपके पास आएगा माइनस चौरानवे। क्या आएगा? माइनस चौरानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृत्ताकार मैदान का क्षेत्रफल तेरह पॉइंट आठ छः हेक्टेयर है और रेट जो है तीन पॉइंट दो प्रति मीटर की दर से इसकी बाड़ लगाने की लागत आती है, तो कितनी रुपए में आएगी ये आपको बताना है। तो यहाँ पर आपको जब ये रुपए में आंसर आएगा तो आपका आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 4224 आपका सही आंसर होगा, 4224 डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही था। एक लड़का जो है 9 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से 25 मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार मैदान के चारों ओर दौड़ने में कितना समय लगाएगा ये आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिएगा ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी 40 सेकेंड, 40 सेकेंड जो है आपका ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है 124, यानी कि चार लड़के और छः लड़कियां एक काम को 10 दिन में कर सकते हैं, जबकि छः लड़के और चार लड़कियां उसी काम को 8 दिनों में कर सकते हैं। तो चार लड़के और दो लड़कियां उस काम को कितने दिनों में करोगे? तो यहाँ पर जो आंसर होगा, आंसर होगा आपका ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पच्चीस बटे दो, पच्चीस बटे दो जो है आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपका, ये बार ग्राफ से था। बार ग्राफ में आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 125 का जो है हम आपको आंसर बता देते हैं। क्वेश्चन नंबर 125 का आंसर है आपका ए, यानी कि 2002 और 2007, ऑप्शन नंबर ए आपका सही था।
क्वेश्चन नंबर 126 में अगर आप आंसर की बात करें तो आंसर आपका एक सौ तिरासी पॉइंट तीन तीन, एक सौ तिरासी पॉइंट तीन तीन ये आपका सही आंसर था। क्वेश्चन नंबर 127 में देखिएगा, 127 में आपका आंसर था 2007, वन सॉरी 127 में आपका आंसर था 4 और 128 में जो है आपका आंसर था डी यानी कि 2002। तो यहाँ पर ये आपका आंसर हो जाएगा 127 में आपका आंसर ए यानी कि 4 था, 128 में आपका आंसर हो जाएगा डी 2002। ये आप आंसर अपने मैच कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 129। 129 में 2003 से 2004 तक मोबाइल के उत्पादन में अनुमानित प्रतिशत गिरावट क्या थी? तो बार ग्राफ से देखिएगा, बार ग्राफ में आपका जो आंसर है वो आएगा 23%, 23% आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि जो भी आपका ये डायग्राम है उसमें आपको बताना है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे, सॉल्व करने पर आपका आंसर आएगा, आपका आंसर है तीन, तीन आपका आंसर आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर ये आपका आंसर है क्वेश्चन नंबर 130 का। क्वेश्चन नंबर 131 इसको आपको सॉल्व करना है, आपका आंसर आएगा यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि ये 60 जो है यहाँ पर इसका आंसर आएगा, आप मैच करिएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। अब यहाँ पर ये कुछ डायग्राम दिए गए हैं, इसमें आपको बताना है कि कौन सा दर्पण छवि है यानी कि कौन सी मिरर इमेज है। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि 4 नंबर की जो है ये मिरर इमेज है, ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 133 में आप देखिएगा कि एक वेन आरेख है और उसमें आपको ये बताना है कि जो निम्न के बीच संबंध को अच्छी तरह दर्शाती है, यानी कि पति, परिवार और पत्नी। यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, तो ये आपका सही ऑप्शन है, याद रखिए। नेक्स्ट है अक्षरों का कौन सा समूह दी गई अक्षर श्रृंखला में रिक्त स्थानों पर क्रमिक रूप से रखे जाने पर इसे पूरा करेगा। तो यहाँ पर 134 का ऑप्शन हो जाएगा N M A D N M A, ठीक है, यानी कि N M A D N N A. तो यहाँ पर ये बी ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट था। तो यहाँ पर आप ये जो अल्फ़ाबेट है ये मैच कर लीजिएगा, N M A D double N A, यहाँ पर ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 135 में आपको श्रृंखला को पूरा करना है। तो जब श्रृंखला को पूरा करेंगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आंसर आएगा आपका 83। क्या आंसर आएगा? 83 आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है 136 यानी कि शेर मांद खरगोश, खरगोश कहाँ रहता है? खरगोश बिल में रहता है। शेर मांद में रहता है तो खरगोश कहाँ पर? बिल में रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट है यहाँ पर ये आंसर जो है इसका हम बता देते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी यानी कि H U Q M, H U Q M option number B 137 का आंसर था, ये बिल्कुल सही आंसर है। और ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 138 में आप देखिएगा, इस आकृति में जब आप देखेंगे तो कितने त्रिभुज हैं, तो इस आकृति में आपके 12 त्रिभुज होंगे, तो आंसर आपका हो जाएगा सी, यानी कि 12 त्रिभुज। नेक्स्ट में एक व्यक्ति उत्तर की दिशा में 9 किलोमीटर चलता है, फिर बाईं ओर मुड़ता है और 4 किलोमीटर चलता है, फिर से बाईं ओर मुड़ता है और 10 किलोमीटर चलता है, फिर से बाईं ओर मुड़ता है और 4 किलोमीटर चलता है, तो व्यक्ति प्रारंभिक स्थिति से कितनी दूर है? तो ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 1 किलोमीटर दूर रहेगा वो अपनी प्रारंभिक स्थिति से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में एक शब्द दिया गया है, उसके बाद चार शब्द दिए गए हैं, जिनमें से एक दिए गए शब्द के अक्षरों का उपयोग करके नहीं बनाया जा सकता, तो वह शब्द आपको ढूंढना है। तो 140 का ये जो आपका मिनिस्टर लिखा हुआ है, यही शब्द आपका नहीं बनाया जा सकता, यही आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 140 का ऑप्शन ए हो जाएगा। 141 में आपको ये दिया गया है, तो आपको तर्क में बताना है कि कौन सा सही होगा। तो देखिएगा इसमें आप देखिए तर्क में जब दिया गया है तो ऑप्शन हम बता देते हैं, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, यानी कि तर्क केवल एक ही सही है, पहला वाला तर्क सही होगा जो आपका यहाँ पर है कि हाँ इससे कार्य में कुशलता एवं सटीकता आएगी, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही, सॉरी ऑप्शन डी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी केवल एक मजबूत है, ये आपका आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्वेश्चन नंबर 142, जब आप यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने पर आपका फर्स्ट वाला आंसर सही होगा कि न तो फर्स्ट और न ही सेकंड अंतर्निहित, तो यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट में, नेक्स्ट में आप यहाँ पर देखिएगा कि आपका जो ऑप्शन है वो कौन सा सही है, तो यहाँ पर 143 क्वेश्चन यहाँ पर हो जाएगा आपका, देखिए 143, 143 क्वेश्चन, तो यहाँ पर आपका 143 में ये जो मोदी जय ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में 22 साल की उम्र में 70% अंकों के साथ एमसीए किया, यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर हम बता देते हैं, इसका आंसर हो जाएगा आपका देखिए 143, इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, यानी कि यदि उम्मीदवार का चयन किया जाना है, ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन में जो संजय 75% अंकों वाला ये क्वेश्चन है, इसका आंसर हम बता देते हैं, इसका आंसर आप, आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यदि उम्मीदवार का चयन नहीं किया जाना है तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट था। नेक्स्ट में आप देखिए विजय एक कंप्यूटर इंजीनियर है, 2003 में 22 वर्ष की आयु में अंतिम परीक्षा में 72% अंकों के साथ, तो यहाँ पर ये 145 वाला जो क्वेश्चन है इसका आपका आंसर हो जाएगा आंसर डी है ऑप्शन, यदि उम्मीदवार का चयन किया जाना है तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अंकित ने बीएससी IT में 80% अंक, यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है इसका आंसर आपका हो जाएगा, याद रखिएगा इसका आंसर आपका था कि यदि मामला जीएम भर्ती को भेजा जाना है तो यहाँ पर ये जो है इसका आंसर सही था। नेक्स्ट में देखिएगा 147 की अगर बात करें तो दिव्या 80 परसेंट अंकों के साथ एक कंप्यूटर इंजीनियर है। तो ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर आप मैच करिएगा, इसका आंसर हो जाएगा कि डेटा अपर्याप्त है, यानी कि यहाँ पर डेटा दिया ही नहीं गया है, तो डेटा अपर्याप्त ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर था। अब देखिएगा, यदि आप एक पुलिस अधिकारी के रूप में तैनात हैं तो एक स्थानीय मेले में उत्तेजित भीड़ एक किशोर पर चोरी का आरोप लगाती है और मॉब लीचिंग का प्रयास करती है, तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा? तो 148 का आंसर हो जाएगा निष्पक्ष सुनवाई सुनिश्चित करने के लिए किशोर को बचाना चाहिए और भीड़ को तितर-बितर करना चाहिए। ये आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट में देखिएगा 149 जो क्वेश्चन है वो दंगा प्रभावित बहुधार्मिक इलाके में पुलिस प्रमुख के रूप में आपको क्या करना है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है यानी कि सामुदायिक सीमाएं लांघने वाले उपद्रवियों को सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर था। लास्ट क्वेश्चन 150, 150वां क्वेश्चन आपका क्या कहता है कि आप एक पुलिस अधिकारी के रूप में तैनात हैं, आपको आगामी स्थानीय निकाय चुनावों को हिंसक रूप से बाधित करने की तैयारी की विश्वसनीय जानकारी प्राप्त होती है, तो आपको वहां पर क्या करना होगा? ऑप्शन नंबर सी है संवेदनशील क्षेत्रों में सहायक पुलिस संवर्धन जुटाना चाहिए। ये आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope कि आपके जो आंसर है वो सभी मिल गए होंगे। एक से 150 क्वेश्चंस तक सभी ये फ़र्स्ट शिफ्ट का पेपर था 17 फरवरी को जो हुआ था UP POLICE CONSTABLE 2024 में। तो आपके सभी आंसर्स जो है यहाँ पर 100% सही है, आपने मैच किए होंगे अच्छे से। Thank you, thanks for watching.